हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे नए ब्लॉग में। कैसे हैं आप सब? स, उम्मीद है सब अच्छे होंगे। ये देखिए सुबह सुबह ये कोहरा छाया हुआ है और हम बना रहे हैं आज मूली के परांठे, जिसके लिए हमने मूली का शूरा कर लिया है। उसमें हमने डाल दिए हैं मिर्ची, नमक और अजवाइन। इसको मिला के हम अच्छे से तैयार कर लेंगे। तैयार करने के बाद हमने बनाए हैं मूली के परांठे, जो कि घी के साथ बनाए हैं हमने। और वहीं दूसरी ओर हमारी चाय भी तैयार हो रही है और परांठे दोनों तरह अच्छे से सिकने के बाद हमने घी लगा लिया, फिर बन के तैयार हैं कुछ इस तरह। और फिर हमने ये परांठे इंजॉय किए अचार और चाय के साथ। सुबह सुबह चाय और परांठे मिल जाए सर्दी के दिन तो दिन ही बन जाए। तो हमारी थाली और चाय रेडी है। और आज इतनी ठंड थी कि हम बाहर ही नहीं निकले, ज़्यादातर हम सोए रहे। और फिर ये बेचारी को थोड़ा सा चारा डाल दिया है, इसको बाहर निकाला है, दूसरी को नहीं निकाला है क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा थी। तो ये कल के थोड़े से पत्ते पड़े हुए थे जो कि हमने इसी को डाल दिए, तो इसी ने खा लिए। और फिर चलते हैं अपने किचन गार्डन की तरफ। किचन गार्डन में क्या है कि कोहरे में से पानी के ड्रॉपलेट्स बड़े ज़्यादा हो गए हैं, हर जगह देखें तो कोहरा कोहरा ही पौधों को भी लगा हुआ है। और देखिए नज़ारा ही कुछ अलग है देखने के लिए। और ये हमारे मटर की अपडेट, और कुछ मटर जो कि है चिड़िया खाए जा रही हैं इस तरह, मतलब कि दाने बनने ही दे नहीं दे रही हैं चिड़ियाएँ। और फिर बाकी पौधों पर भी नज़र लगा दी जाए। ये एक मटर है जिसमें दाना बन रहा है। और ये लहसुन की क्यारी जो कि है उसमें भी कोहरा छाकर और पानी भरा हुआ है, इस पे भी ये जो साग है इस पे भी पानी छाया हुआ है। और एक तो पौधा ऐसा था वो बिल्कुल क्रिसमस ट्री की तरह दिख रहा है, आप भी देख सकते हैं एकदम क्रिसमस ट्री की तरह सजा हुआ लग रहा है पानी से। फिलहाल आज के लिए इतना ही। Bye bye, thanks for watching.